हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना YouTube channel the Sandesh institute में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं सर्वेश श्रीवास्तव। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों के लिए टॉप 20 Shortcut की लेकर हम आए हुए हैं, जो कि ये बहुत ही most important triple C examination के लिए है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है आना ही आना है। सो हम चलिए इस Shortcut की को हम फटाफट देखते हैं। पहला हम देखते हैं यहाँ पर जो डुप्लीकेट स्लाइड के बारे में है। Duplicate means C T R L plus D M press करते हैं तो डुप्लीकेट स्लाइड होगा। ये पावर पॉइंट का क्वेश्चन होता है। मीन्स आप देखते हैं कि जो Shortcut की आता है, आप देखेंगे कि एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस, ये तीन प्रोग्राम से रिलेटेड जो है Shortcut की आपके ट्रिपल सी एग्जाम्स में आप आते हैं। सो यहाँ पर देखेंगे ये जो है Shortcut की हमने लिखा हुआ है पावर पॉइंट का डुप्लीकेट स्लाइड यदि करना होता है तो कंट्रोल डी आप प्रेस करेंगे। रिप्लेस आप यदि करते हैं तो रिप्लेस करने का Shortcut की क्या होता है, कंट्रोल प्लस एच होता है। यानी कि आप किसी भी टेक्स्ट को, जैसे आपने कोई भी टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको आपको रिप्लेस करना होता है तो आप कंट्रोल के साथ आप एच प्रेस करेंगे तो वो रिप्लेस होगा। इसके बाद इंसर्ट न्यू प्लस एम होता है, यानी कि एक स्लाइड आपने जो क्रिएट कर लिया है इसके बाद उसकी जो डुप्लीकेट स्लाइड आप उसको इंसर्ट करना चाहते हैं, न्यू स्लाइड के रूप में आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस आप एम यूज करेंगे तो वो न्यू स्लाइड इंसर्ट होगा। इसके बाद नंबर आता है अगला सुपर स्क्रिप्ट फॉर्मेटिंग का। सुपर स्क्रिप्ट फॉर्मेटिंग यदि आप यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए Shortcut की है कंट्रोल शिफ्ट के साथ प्लस आप यूज करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट के साथ प्लस आपको यूज करना होगा। इसके बाद एक इंक्रीज फॉन्ट साइज होता है, एक डिक्रीज फॉन्ट साइज होता है। इंक्रीज फॉन्ट साइज मीन्स मीन्स होता है यानी कि कोई भी टेक्स्ट आपने जो लिखा हुआ है उसकी साइज को यदि आप इंक्रीज करना चाहते हैं तो इंक्रीज फॉन्ट साइज का यूज करते हैं, यदि उस साइज को छोटा करना चाहते हैं तो डिक्रीज फॉन्ट साइज का हम यूज करते हैं। तो उसका Shortcut की क्या होगा, कंट्रोल शिफ्ट के साथ ग्रेटर देन का आप यूज करेंगे, ये ग्रेटर देन का सिंबल होता है, और आप जिसका लेस देन का आप यूज करेंगे तो डिक्रीज होगा और ग्रेटर देन का आप यूज करेंगे तो इंक्रीज होगा। अर्थात control shift plus greater than से आपका क्या होगा, इंक्रीज होगा, और control shift plus less than से क्या होगा, उसको डिक्रीज किया जाएगा। इसके बाद अगला है कॉपी फॉर्मेट। कॉपी फॉर्मेट का Shortcut की है कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी है। इसके बाद group selected object, group selected object का Shortcut की कंट्रोल शिफ्ट के साथ जी यूज किया जाएगा। अनग्रुप सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट करना होगा, अर्थात उसके अनग्रुपिंग करना होगा, अनग्रुपिंग समाप्त करना होगा, तो उसके लिए control plus shift plus H का यूज किया जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड होता है, नेक्स्ट सॉरी फाइंड स्लाइड होता है। फाइंड स्लाइड का Shortcut की क्या होता है, शिफ्ट प्लस एफ फोर होता है, यानी कि शिफ्ट प्लस एफ फोर का आप यूज करते हैं तो अगला जो है नेक्स्ट स्लाइड को आप क्या करेंगे, आप उसको फाइंड कर पाएंगे। इसके बाद हेल्प होता है, यार यदि आपको किसी भी पावर पॉइंट से रिलेटेड आपको हेल्प लेना होगा, एम एस वर्ड में भी आप हेल्प ले पाएंगे एफ वन से, और पावर पॉइंट में भी आप हेल्प ले लेंगे, और एक्सेल में भी यही आपका एफ वन होता है, एफ वन से आप हेल्प ले सकते हैं, उससे रिलेटेड आप उस प्रोग्राम से रिलेटेड हेल्प ले सकते हैं। इसके बाद अगला नंबर होता है रीग्रुप का। रीग्रुप का Shortcut key control shift plus J होता है। और इसके बाद चेंज द फॉन्ट साइज, अर्थात जिस जो फॉन्ट साइज आपको चेंज करना होता है तो उसके लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी का यूज किया जाएगा। सेलेक्ट ऑल स्लाइड, अर्थात यदि सभी स्लाइड को एक साथ सेलेक्ट करना होगा कंट्रोल प्लस ए का यूज किया जाएगा। इसके बाद पेस्ट फॉर्मेट दिया गया, इसका shortcut key control plus shift plus V हम यूज करेंगे। ये किसका होगा, ये पेस्ट फॉर्मेट का होगा। इसके बाद इंसर्ट एम्बेडेड चार्ट होता है, ये एक्सेल का कुछ पार्ट यहाँ पर लिखा गया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। इंसर्ट एम्बेडेड चार्ट जो होता है इंसर्ट करना होता है, आल्ट के साथ एफ वन यूज किया जाएगा। इंसर्ट चार्ट अर्थात न्यू उस सीट पर, जिस सीट पर आप काम कर रहे हैं उस पर ही आपको चार्ट इंसर्ट करना होगा, तो उसके लिए Shortcut की क्या दिया गया है, एफ इलेवन दिया गया है। इसके बाद क्रिएट टेबल, यथार्थ यदि आप कोई भी टेबल क्रिएट करना चाहते हैं, एक्सेल में कोई टेबल क्रिएट करना होगा तो उसका Shortcut की क्या होता है, कंट्रोल प्लस टी प्रेस करेंगे। कंट्रोल प्लस टी आप यूज करेंगे तो टेबल आप इंसर्ट वहां पर कर लेंगे। आप वहां पर कंफर्म करेंगे कि कितना रो और कितना आपको कॉलम चाहिए, आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको वहां पर इंसर्ट कर लेंगे। लेकिन टेबल इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस टी का हम लोग यूज करते हैं। इसके बाद स्पेलिंग एंड ग्रामर होता है। स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक करने के लिए हमने इसका Shortcut की क्या रखा गया है, एफ सेवन है। हर एक प्रोग्राम के लिए एक ही यही आपका Shortcut की एफ सेवन है। एम एस वर्ड में भी चेक करेंगे तो, तो भी वहां पर एफ सेवन मिलेगा, पावर पॉइंट में आप देखेंगे तो वहां पर भी मिलेगा, एक्सेल में देखेंगे तभी भी वहां पर स्पेलिंग ग्रामर का Shortcut की एफ सेवन ही होता है। एट लास्ट में थेसरस होता है। थेसरस का जो Shortcut की होता है शिफ्ट प्लस एफ सेवन होता है। थेसरस क्या होता है, थेसरस में जैसे आप किसी भी वर्ड का आप पर्यायवाची शब्द फाइंड करना चाहते हैं, किसी, किसी का, जैसे आप कंप्यूटर का देखना चाहते हैं, वाटर का देखना चाहते हैं, सन का देखना चाहते हैं, किसी भी वर्ड का आप पर्यायवाची शब्द देखना चाहते हैं, जिसको हम लोग यहाँ पर कंप्यूटर लैंग्वेज में हम लोग थेसरस बोलते हैं, तो उसका Shortcut की, की क्या होता है, शिफ्ट प्लस एफ सेवन होता है। तो आपने देखा यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी जो है Shortcut की को सेलेक्टेड किया गया है, जो कि आपके CCC Exam में आना है इसको जो है।
सो आप इसको जो है आप पूर्ण रूप से आप इसको याद कर लीजिए और कंफर्म कर लीजिए, इसमें कोई आपको डाउट नहीं रहना चाहिए। और यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और आने वाले हर एक वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। मैं मिलता हूं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।